Subscribe कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
तो Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। मैं आज आपको कुछ जो खोज या आविष्कार हैं उनको ट्रिक के माध्यम से बताऊंगा। तो चलिए पहले बात करते हैं डायनामाइट। तो फ्रेंड्स, एक घर था, उस घर में एक डायन रहती थी। तो लोग कहते थे कि कोई भी उस घर की क्या है, बेल मत बजाओ, कोई भी नो, कोई भी व्यक्ति नहीं मतलब नो, और बेल मत बजाओ। तो फ्रेंड्स, इस नोबेल से बनेगा अल्फ्रेड नोबेल, इस नो से और इस बेल से। तो डायनामाइट की जो खोज थी वो किसने की थी? अल्फ्रेड नोबेल ने। आगे बात करते हैं फाउंटेन पेन। जैसा कि फ्रेंड्स नाम में ही फाउंटेन है, फाउंटेन रिलेटेड किससे होता है? वाटर से। तो इस वाटर से ही बनेगा वाटरमैन। तो फाउंटेन पेन की जो है खोज किसने की थी? वाटरमैन ने। आगे बात करते हैं मशीन गन। तो फ्रेंड्स, हम कभी भी देखते हैं कि जो मशीन गन होती है तो हम किसी दूसरे, जैसे अपने आप से किसी दूसरे को देते हैं तो उससे क्या कहते हैं, ले पकड़, कि ले भाई पकड़ ले, जब किसी और को देते हैं तो इस पकड़ से बनेगा पकल और आगे जेम्स। तो मशीन गन की खोज किसने की थी? जेम्स पकल ने। आगे बात करते हैं कि जो टाइपराइटर है, फ्रेंड्स हम देखते हैं जब टाइपराइटर पर हम लोग टाइप करते हैं तो क्या होता है, बहुत शोर होता है। क्या होता है? शोर। तो इस शोर से बनेगा सोल्स। तो इस टाइपराइटर की खोज किसने की थी फ्रेंड्स? सोल्स ने।
आगे बात करते हैं पेनिसिलिन। ये फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आया है SSC में भी, उसके अलावा यूपी SSSC वगैरह के एग्जाम में भी काफ़ी बार आया। तो एक चीज़ फ्रेंड्स आप देखते हैं हम लोग कि जैसे अगर हम किसी से कहें आपसे कि पेन से अगर कोई चीज़ सिलनी है, जैसे अगर सुई ना हो और हमें पेन से सिलना है तो हमें क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स? जाहिर सी बात है कि पेन का जो आगे वाली निप होगी वो आपको फ्लेम से गर्म करनी पड़ेगी। फ्लेम मतलब वही आग से गर्म करनी पड़ेगी। तो इस फ्लेम से बनेगा फ्लेमिंग, और इस पेन यानी पेनिसिलिन से सिलना यानी सिलीन, यानी कि पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? फ्लेमिंग ने। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अगला है इंटरपोल। तो फ्रेंड्स आपने एक चीज देखा होगा कि जब आप भी इंटर में पढ़ते थे तो अगर क्या होता था कि अगर आप इंटर में फेल हो गए तो घर वाले क्या कहते थे कि मतलब बहुत मारेंगे, मतलब आपको बहुत डांट पड़ती थी। तो उसी डांट का ही एक दूसरा रूप होता है, आप स्क्रब तो जानते ही होंगे जो फेस पे यूज की जाती है, स्क्रब कहते हैं एक पेरेंट्स अपने बच्चे से कि अगर तुम बेटा इंटर में फेल हो गए तो जैसे स्क्रब से चेहरा घिसा जाता है वैसे मैं तुम्हें भी घिस दूंगा। तो इस स्क्रब से बनेगा जोहान स्क्रेबर, इस स्क्रब से बनेगा स्क्रेबर। और ये इंटरपोल के जो खोजकर्ता थे वो थे स्क्रेबर। तो चलिए आगे बात करते हैं रेडियम। रेडियम की खोज किसने की थी? मैडम क्यूरी ने। ये तो फ्रेंड्स आपको पता ही है, इसलिए मैंने इसकी कोई ट्रिक नहीं की है। और इसके अलावा आगे बात करते हैं बैरोमीटर। ये फ्रेंड्स MTS में क्वेश्चन ये आया था बैरोमीटर 2017 वाले में। तो बैरोमीटर से आप हमेशा याद रखेंगे कि बैरोमीटर में क्या आता है, ये बोरा। अब फ्रेंड्स आप देखेंगे कि कभी भी आप कोई चीज सामान रखते हैं बोरा में तो उसे क्या करते हैं, तागा से सिल लेते हैं, तागा से सिल लेते हैं। तो इस तागा से ही बनेगा, ये तागा वाला है ये है टोरी, और ये सिल वाला है ये है सीली। यानी कि जो फ्रेंड्स बैरोमीटर था और ये जो बैरो है इसी से ये बोरा। तो जैसे आपके दिमाग में बोरा बैरोमीटर पूछा, आपको तुरंत बोरा आपका क्लिक करना चाहिए दिमाग में, और इस तुरंत बोरा से ही आपको याद आएगा कि बोरा हमेशा कुछ भी इसमें रखते हो तागा से सिल लिया जाता है। तो बैरोमीटर की खोज किसने की थी? टोरी सीली ने। तो अगला है कैलकुलेटर। फ्रेंड्स आप जैसे मैथ वैथ का पेपर देते हैं तो आप देखते हैं कि अगर आपको पास कराना हो तो आपको कैलकुलेटर दे दिया जाए, तो पास कराना हो, इसी पास से बनेगा पास्कल। तो ये जो कैलकुलेटर था इसकी खोज किसने की थी? पास्कल ने। आगे बात करते हैं रेल इंजन की। रेल इंजन तो फ्रेंड्स लगभग सभी जानते हैं, जॉर्ज स्टीफेंस। इसके अलावा बल्ब, विद्युत बल्ब जो थी उसकी किसने खोज किसने की थी? एडिसन ने। आगे बात करते हैं हेलीकॉप्टर। तो हेलीकॉप्टर आप देखते हैं कि जो हेलीकॉप्टर होता है ये मतलब जितने भी वाहन होते हैं जैसे बस है, कार है, साइकिल है, इससे इन सब का वेट बहुत ज़्यादा होता है, वेट बहुत ज़्यादा होता है। तो इसी वेट से ही फ्रेंड्स आप याद करेंगे ब्रिक वेट, ब्रिक वेट। उसके अलावा आगे बात करेंगे तो कागज। तो आप फ्रेंड्स देखते होंगे कि अब तो मोबाइल का ज़माना चला गया है, तो पहले जो था कागज वगैरह पे बहुत लव लेटर दिए जाते, तो लव लेटर को हम मतलब उसको दूसरी जो भाषा में कहते हैं वो कहते हैं ईलू, तो ईलू तो फ्रेंड्स सब लोग जानते होंगे, तो इस ईलू से ही बना है, इसके आगे लगा देंगे सा और इस बीच में इसी को रख देंगे ईलू और आखिरी में ना। तो इस जैसे आपके मन में फ्रेंड्स मतलब जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन आएगा कागज, तुरंत आप उससे क्लिक करेंगे। कागज पहले प्रेम पत्र ईलू ईलू चलता था, तो तुरंत इस ईलू से बन जाएगा साइलुन। चलिए आगे बात करते हैं, तो है टेलीविजन। तो फ्रेंड्स आपने एक चीज देखा होगा कि जो भी व्यक्ति जो टेलीविजन देखता है, मतलब जो देखने लगता है, जो भी देखता है उसको लत लग जाती है। जैसे कि बियर से नहीं लत लग जाती कि आप एक बार पीने लगे, उसी प्रकार से कि जो टेलीविजन जो देखने लगता है उसको लत लग जाती है। तो इस जो से बनेगा जे, इस लत से बनेगा एल और इस बियर से बनेगा बेयर्ड। तो टेलीविजन की खोज किसने की थी? J.L. Baird. चलिए नेक्स्ट ट्रिक की बात करते हैं, थर्मामीटर। तो फ्रेंड्स एक चीज देखा होगा आपने कि जो थर्मामीटर होता है उसका क्या काम होता है, टेम्परेचर नापने का। तो टेम्परेचर से जब नापते हैं तो हम क्या करते हैं, मुंह में रख लेते हैं या तो उस क्या ये हल्का सा जब रखते हैं इसके तो ये गुलगुला टाइप का लगता है, और इसी गुलगुला टाइप से बनेगा गैलीलियो। वैसे तो फ्रेंड्स ये एक आपको पहले से पता होना चाहिए गैलीलियो ने की थी, फिर भी मैंने इसको एक ट्रिक के माध्यम से जोड़ दिया। अगला बात करते हैं एक्सरे। तो फ्रेंड्स एक लड़का होता है, उसके पापा क्या करते हैं, उसका एक्सरे कराने के लिए ले जाते हैं। तो वो क्या करता है, रोने लगता है, कहता है कि मैं नहीं कराऊंगा, उसमें लिटा देते हैं और पता नहीं क्या होगा। तो उसके पापा कहते हैं रो मत, जान नहीं पड़ेगा कि कब एक्सरे हो गया। तो इस रोने और जान नहीं पड़ेगा से ही बनेगा रॉन्टजेन। इस रोने से रॉन्ट, इस जेन से जेन, और इस एक्सरे की खोज किसने की थी? रॉन्टजेन ने। आगे बात करते हैं नेक्स्ट ट्रिक की। डीएनए की खोज किसने की थी? ये तो फ्रेंड्स आप जानते ही हैं, वॉटसन एवं क्रिक ने, ये आपको पता होना चाहिए। और इसके अलावा जो अनुवांशिकता की खोज की थी वो किसने की थी? ग्रेगर जॉन मेंडल ने। अगली ट्रिक की बात करते हैं, विद्युत जनरेटर। तो फ्रेंड्स आपने ये देखा होगा कि जब किसी की भी शादी वगैरह होती है तो क्या करते हैं, जनरेटर मंगाते हैं। तो एक लड़का था जिसके शादी में फेरे हो रहे थे, तो फेरे होते टाइम फ्रेंड्स क्या हुआ, अचानक से लाइट चली गई। फिर क्या हुआ, तुरंत सब लोग हड़बड़ा गए। तो उन्होंने क्या किया, जनरेटर मंगाया। तो इस फेरे से बनेगा फैराडे, माइकल फैराडे। तो ये विद्युत जनरेटर की जो खोज की थी वो किसने की थी? माइकल फैराडे ने। चलिए अगली की बात करते हैं, रेडियो। फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि जैसे गांव वगैरह में टीवी नहीं चलती थी, रेडियो नहीं चलता था, तो लोग क्या करते थे, उसे ठोकते पीटते थे। तो एक गांव में जैसे रेडियो है, जब नहीं चलता है तो एक लड़का होता है अपने पापा के पास जाता है, कहता है पापा ये रेडियो नहीं चल रहा है। तो उससे कहते हैं कि बेटा दो चार कोनी मार तो चलने लगेगा, कोहनी मार तो चलने लगेगा। तो इस कोहनी मार से बनेगा मारकोनी, और इसी मारकोनी की खोज, रेडियो की खोज किसने की थी? मारकोनी ने। तो अगली की बात करते हैं, साइकिल। तो फ्रेंड्स आप देखते हैं पहले लोग साइकिल से जाते थे तो क्या करते थे, एक दूसरे से मेल मिलाप करते हुए या एक दूसरे को छोड़ते जाते थे, तो उसी से मेल मिलाप कह सकते हैं। तो इसी मिलाप से ही बन जाएगा मैक मिलन। अगली ट्रिक की बात करेंगे तो रेफ्रिजरेटर।
तो फ्रेंड्स, अधिकतर आपने देखा होगा जैसे रेफ्रिजरेटर को आप फ्रिज के उससे कंपेयर कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, उसमें जैसे हरी सब्जियां वगैरह होती हैं तो उसको बहुत बार काट के रख देते हैं, काट के रख देते हैं। तो इस हरी से बनेगा हैरिसन और इस काट से बनेगा कैटलिन। तो इस रेफ्रिजरेटर की जो खोज की थी वो की थी हैरिसन एंड कैटलिन ने। आगे बात करते हैं तो मोबाइल फोन। तो फ्रेंड्स, आपने अगर आपको पता होगा तो मोबाइल फोन जो था वो सबसे पहले किसका आया था, मोटोरोला का। तो इस मोटोरोला से ही आप निकालेंगे मार्टिन और कूपर। तो मोबाइल फोन की जो जनक या खोजकर्ता कौन थे, मार्टिन कूपर। आगे बात करते हैं डाक टिकट। तो इसकी खोज किसने की थी, रोनाल्ड हिल ने। आगे बात करते हैं लेजर। फ्रेंड्स, एक लड़का जो बड़ा सा होता है वो क्या करता है, हाथ में अपनी लेजर पकड़ा होता है। तो एक छोटा सा बच्चा आता है, वो उसे कहता है कि ये लेजर मुझे भी दो, मैं भी लूंगा, मैं भी लूंगा कहता है। तो इस मैं से बनेगा मैमन। दो बार आ रहा है मैं, मैं, मैं भी लूंगा। और इसके आगे इसका नाम क्या है, थियोडोर, थियोडोर मैमन। तो लेजर की खोज किसने की थी, थियोडोर मैमन ने। आगे बात करते हैं एयर कंडीशनर। इसकी खोज किसने की थी, हैवीलैंड। इसको आप याद कर सकते हैं कि इसमें एयर कंडीशनर में एसी में बहुत ही हैवी जो होती है वो हवा आती है, बहुत ही ठंडी हवा, तो उससे आप याद कर सकते हैं हैवीलैंड और कैरियर।
आगे बात करते हैं इंटरनेट। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं जहां आजकल इंटरनेट का यूज़ कहीं कहीं बहुत ही ख़राब भी होता जा रहा है, तो एक हिसाब से उसको कह सकते हैं कि एकदम ये सांप की भांति हो गया जो हम लोग के लिए विष का काम कर रहा है। तो जैसे इंटरनेट आपके क्वेश्चन में आएगा तो आप उससे तुरंत सांप क्लिक करेंगे और इसी सांप से ही बना है सर्प। और इनका आगे नाम जो था वो था विंटन जी सर्फ। तो इस इंटरनेट की जो खोज की थी वो किसने की थी? विंटन जी सर्फ ने। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल Balaji Study Adda को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और इसके अलावा आपकी अगर कोई क्वेरी है तो आप इसे कमेंट सेक्शन में लिखिए, और या आपकी कोई रिक्वायरमेंट है तो इसे कमेंट सेक्शन में लिखिए। Thank you for watching.